नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने current_heaven के यूट्यूब चैनल पर। आशा करते हैं बेहतरीन होंगे और अपने आगामी एग्जाम की भी तैयारी कर रहे होंगे। साथियों, आज एक बहुत बेहतरीन न्यूज़ आपके सामने हम रखने वाले हैं। साथी, आप इससे तो परिचित ही होंगे। साथी, यहाँ पर आप देख सकते हैं साथी, इस इस पूरे जो सेना के फील्ड में अगर देखा जाए साथी, अग्निपथ योजना के रूप में एक केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा एक पहल लॉन्च किया गया है। इसके बारे में पूरा डिटेल में समझेंगे और इस पीडीएफ को आप पा सकते हैं साथी। आ जाइए प्लेलिस्ट में, या पीडीएफ वहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। इसमें बच्चों आपको लाभ भी इसका पता चलेगा, इसमें कितनी सैलरी मिलेगी चार साल तक, उसके बाद चार साल तक कितने हमारे मित्र भाई बहन सिलेक्शन के बाद रह जाएंगे और कितने को एक तरह से छुट्टी दे दिया जाएगा। और इन सब विषय पे बात करेंगे, क्या उनको एक तरह से छुट्टी के बाद कुछ पैसे या फिर कुछ तनख्वाह दिए जाएंगे या फिर नहीं दिए जाएंगे, इस सब के विषय पर यहाँ पर चर्चा करेंगे। साथ ही आप लोग अंत तक बने रहें, इसके लाभ हानि सब कुछ हम बताएंगे और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा बच्चा, आप लोग आकर टेलीग्राम पर ले सकते हैं। चलिए हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पहली बात हम जान लेते हैं, एक परिवर्तनकारी सुधार के तहत कैबिनेट ने सशस्त्र बलों में युवाओं की भर्ती के लिए अग्निपथ योजना का मंजूरी दे दिया है। यह बहुत पहले ही अनाउंसमेंट हो गया था, लेकिन अब जाके इसकी मंजूरी मिली है, क्योंकि आपको पता है आज से अगर देखा जाए लगभग डेढ़ साल बाद चुनाव है, केंद्र का केंद्र का चुनाव है। इस वजह से आप देखे होंगे कि एक हमने सुबह भी एक आपके लिए ऐसे वीडियो बनाया था जिसमें कि दस लाख नौकरी की बात इन्होंने मात्र डेढ़ साल के अंदर कंप्लीट करने की बात कही गई थी, जिसमें लगभग ढाई लाख वैकेंसी केवल और केवल रेलवे में और ढाई लाख सेपरेट केवल डिफेंस में आने वाले हैं। तो आप लोग तत्परता से पढ़ाई करते रहें, बिल्कुल एक्टिव होकर, और यह सब आपके पक्ष में ही होने वाले हैं। संबंधित सेवा अधिनियमों के तहत चार साल के लिए अग्निवीर नामांकित किए जाएंगे। मतलब कि जो अग्नि जो यहाँ पर अग्निपथ योजना होगा उसके द्वारा जितने भी हमारे डिफेंस में जितने भी बच्चे चयन होंगे उनका नाम होगा अग्निवीर। यह चीज़ आप याद रखेंगे, आपसे एग्जाम में भी इसकी बात कर सकता है और यह चीज़ें इसी साल से तैयार स्टार्ट हो जाएंगी। लगभग छियालीस हज़ार अग्निवीरों की भर्ती इसी साल की जाएगी। तीन सेनाओं में लागू जोखिम और कठिनाई भत्ते के साथ आकर्षक मासिक पैकेज भी दिए जाएंगे साथ ही, जैसे कि मान लीजिए दुर्घटनाग्रस्त अगर चार साल में मान लीजिए किसी के साथ ऐसा हो जाता है, दुर्घटना कोई घट जाता है, उसकी देहांत हो जाती है, तो उसके घर परिवार वालों को लगभग एक करोड़ से ज़्यादा उनको एक तरह से सेल मतलब एक तरह से पैकेज भी दिए जाएंगे। उसके लिए चार साल की कार्य कार्यावधि पूरी होने पर अग्निवीरों को एक मुश्त सेवानिधि पैकेज का भुगतान किया जाएगा। इस साल छियालीस हज़ार अग्निवीरों की भर्ती की जाएगी। भविष्य की चुनौतियों का सामना करने के लिए सशस्त्र बलों के पास एक युवा फिटर विविध प्रोफाइल होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने आज भारतीय युवाओं के लिए सशस्त्र बलों में सेवा के लिए एक आकर्षक भर्ती योजना को मंजूरी दी। इस योजना को अग्निपथ कहा जाता है और इस योजना के तहत चुने गए युवाओं को अग्निवीर कहा गया कहा जाएगा। अग्निपथ देशभक्त और प्रेरित युवाओं को चार साल की अवधि के लिए सशस्त्र बलों में सेवा करने की अनुमति देता है। अग्निपथ योजना सशस्त्र बलों के सेवा प्रोफाइल को सक्षम करने के लिए डिजाइन की गई है। वो यह यह उन युवाओं को अवसर प्रदान करेगा जो समाज से युवा प्रतिभाओं को आकर्षित करके वर्दी धारण करने के प्रति इच्छुक हो सकते हैं, जो समकालीन जो समकालीन तकनीकी प्रवृत्तियों के अनुरूप हैं और समाज में कुशल, अनुशासित और प्रेरित जनशक्ति की पूर्ति करते हैं। जैसा कि सशस्त्र बलों के लिए यह सशस्त्र बलों के युवा प्रोफाइल को बढ़ाएगा और जोश और जज्बा का एक नया संसाधन प्रदान करेगा। साथ ही साथ एक अधिक तकनीकी जानकार सशस्त्र बलों की दिशा में एक परिवर्तनकारी बदलाव आएगा, लाएगा, जो वास्तव में समय की आवश्यकता है। है ना साथी, जो इस समय आवश्यकता है। यह एक तरीके से साथी कहें अट्ठाईस सत्रह दशमलव पाँच यानी साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक के युवा इसमें चयन हो सकेंगे। यह बात आपको तय रखना है। परिकल्पना की गई है कि इस योजना के कार्यान्वित से भारतीय सशस्त्र बलों की औसत आयु लगभग मतलब कि चार से पाँच वर्ष कम हो जाएगी। जो अधिक होता था उसमें कम करके बच्चों को चयन किया जाएगा, क्योंकि कई सालों से इसमें जॉब नहीं आ रहे हैं। आत्म अनुशासन, परिश्रम और ध्यान की गहरी समझ के साथ अत्यधिक प्रेरित युवाओं को संचार से राष्ट्रीय को अत्यधिक राष्ट्रीय को अत्यधिक लाभ होता है। राष्ट्र यहाँ पर होना चाहिए था, जो पर्याप्त रूप से कुशल होंगे और उन्हें अन्य क्षेत्रों में योगदान करने में सक्षम होंगे। मतलब कि जो इसमें चयन होंगे चार साल बाद उनको अधिक अलग से क्षेत्र में भी लगाए जाने की पूर्ण संभावनाएं होंगी और कुछ को मतलब पचहत्तर परसेंट जो होंगे उनको रिटायरमेंट दे दिया जाएगा, पच्चीस परसेंट जो होंगे उसमें कार्य कर सकते हैं। राष्ट्र, समाज और राष्ट्र के युवाओं के लिए एक अल्पकालिक सैन्य सेवा के लाभांश बहुत अधिक हैं। इसमें देशभक्ति की भावना, टीम वर्क, शारीरिक फिटनेस एवं वृद्धि, देश के प्रति निष्ठा और बाहरी खतरों, आंतरिक खतरों और प्राकृतिक आपदाओं के समय राष्ट्रीय सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए प्रशिक्षित कर्मियों की उपलब्धता शामिल है। जैसा कि आप समझ सकते हैं, अगर घर घर में ऐसे होते हैं, चार साल बाद रिटायरमेंट होगा, फिर चार साल बाद आपके भाई होंगे, फिर ऐसे देखेंगे पूरे देश में लगभग लगभग सबके घर में एक एक ऐसे जरूर हमारे वीर सेना होंगे, वीर मतलब व्यक्ति होगा जो कि इस सेना में जरूर भाग लेगा। उसके बाद वह रिटायरमेंट होता है तो देशभक्ति के लिए फिर से रिटायरमेंट होगा। तो यह चीज़ें हमारे तरफ से एक तरह से कह लीजिए साथी एक बहुत ही उज्ज्वला मतलब बहुत ज़्यादा आत्मशक्ति अगर इसमें देखा जाए साथी, मतलब एक तरह से हम लोग को धैर्य बनाकर सारी चीज़ें इसमें किया जा रहा है, लेकिन हम लोग को एक तरह से बहुत ज़्यादा इसमें कह लीजिए साथी आकर्षकता देखने को मिल सकती है और गर्व फील हो सकता है, क्योंकि हर एक घर वालों के, हर एक गाँव के चप्पे चप्पे घरों में देखा जाए साथी हर एक लोग सेना में हो जाएंगे, भले रिटायरमेंट होगा लेकिन बाद में यह चीज़ें। अब देखिए इसके लाभ क्या हैं। अग्नि अग्निवीरों को तीन सेनाओं में लागू जोखिम और कठिनाई भत्ते के साथ एक आकर्षक आकर्षक अनुकूलित मासिक पैकेज दिए जाएंगे। चार साल की अवधि के लिए साथ ही देख सकते हैं, पहले साल में उनको दिया जाएगा तीस हज़ार, तीस हज़ार में इक्कीस हज़ार प्लस उन नौ हज़ार उनके भारतीय एक तरह से कह लीजिए कि एक तरह से फंड होंगे कुछ, और इस तरह मिलाकर उनको यहाँ पर तीस हज़ार दिया जाएगा। उसके बाद दूसरे वर्ष उनको तैंतीस हज़ार, तीसरे वर्ष उनको छत्तीस हज़ार पाँच सौ और चौथे वर्ष उनको चालीस हज़ार दिया जाएगा। साथ ही इस तरह से उनको पाँच लाख रुपए पूरे प्रदान किए जाएंगे साथी। और आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा।
अगर चार साल चार साल की बात करें, चार साल बाद जब वो बाहर निकलेंगे साथी तो उनको ग्यारह दशमलव सात एक लाख रुपए सेवानिधि पैकेज के रूप में भी दिया जाएगा। यह चीज़ें भी उनके लिए लाभप्रद होंगी क्योंकि वह एक साथ इतने पैसे पाकर अपना बिजनेस भी खड़ा कर सकते हैं और आसानी से इस दौर में कायम रह सकते हैं। जहाँ पर कुछ नहीं साथी, वहाँ पर यहाँ पर चयन होकर बच्चे अपनी लाइफ का एक नया मोड़ ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके लाभ भी बहुत सारे हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं साथी ग्यारह दशमलव सात लाख सात एक लाख मतलब ग्यारह लाख इकहत्तर हज़ार रुपये आपको जैसे रिटायरमेंट होगा वहाँ पर दिया जाएगा, जैसे आपको घर पे बैठाएंगे। लाभ इसके क्या क्या होंगे? सशस्त्र बलों की भर्ती नीति में परिवर्तनकारी सुधार हुआ है। युवाओं को देश की सेवा करने और राष्ट्र निर्माण में योगदान करने की एक अनूठा अवसर दिया जाएगा सारे प्रशिक्षुओं को, मतलब सारे हमारे भाई बहन को। सशस्त्र बलों का प्रोफाइल युवा और ऊर्जावान होगा। साथ ही अग्निवीरों के लिए आकर्षक वित्तीय पैकेज है। अग्निवीरों के लिए सर्वोत्तम संस्थानों में प्रशिक्षण लेने और उनके कौशल और योग्यता को बढ़ाने का अवसर भी यह कहा जा सकता है। सभ्य समाज में सैन्य लोकाचार के साथ अनुशासित और कुशल युवाओं की उपलब्धता होगी साथी, क्योंकि हर घर के लोग होंगे तो हर घर के लोग अनुशासित होंगे। इस तरह से अपने परिवार को भी अनुशासन में लाने का प्रयास करेंगे। समाज में लौटने वालों के लिए पर्याप्त पुनः रोजगार के अवसर और जो युवाओं के लिए रोल मॉडल के रूप में उभर सकते हैं। बिल्कुल यह बहुत ही अच्छा काम है साथी, एक तरह से देखा जाए एक बहुत अच्छा डायरेक्शन है। आ, मतलब कि जो युवा आ, बहुत अपने घर परिवार आस पड़ोस को एक तरह से नए जागरूकता के रूप से नए मोड़ पर ला सकते हैं। नियम एवं शर्तें क्या हैं इसकी? अग्निपथ योजना के तहत अग्निवीरों को चार साल की अवधि के लिए संबंधित सेवा अधिनियम के तहत बलों में नामांकित किया जाएगा। वे सशस्त्र बलों में एक अलग रैंक बनाएंगे जो किसी भी मौजूदा रैंक से अलग होगी। सशस्त्र बलों द्वारा समय समय पर घोषित की गई संगठनात्मक आवश्यकता आवश्यकता और नीतियों के आधार पर चार साल की सेवा पूरी होने पर अग्निवीरों को सशस्त्र बलों में स्थायी नामांकन के लिए आवेदन करने का अवसर प्रदान किया जाएगा। इन आवेदनों पर उनकी चार साल की कार्यविधि के दौरान प्रदर्शन सहित उद्देश्य मानदंडों के आधार पर केंद्रित तरीके से विचार किया जाएगा और प्रत्येक विशिष्ट बैच के 25 प्रतिशत तक सशस्त्र बलों में नियमित कैडर में नामांकित किया जाएगा। फिर से 25 प्रतिशत नामांकित किए जाएंगे। विस्तृत दिशा निर्देश अलग से जारी किए जाएंगे। चयन सशस्त्र बलों का अनन्य क्षेत्राधिकार होगा। इस साल छियालीस हज़ार अग्निश्रमों को अग्निश्राम अग्निशामकों की भर्ती की जाएगी। मतलब आप समझ सकते हैं साथ ही प्रणाली इसी साल से स्टार्ट हो जाएगा। लगभग सत्रह दशमलव पाँच से इक्कीस साल के बीच के युवा इसमें शामिल हो सकते हैं ऑल ओवर इंडिया में। साथी यहाँ पे लिखा हुआ ऑल इंडिया ऑल क्लास, मतलब सभी इसमें कोई भी हमारी सेना जितनी भी वैकेंसी आती है उसमें उसमें यह नहीं देखा जाता है कौन किस कैटेगरी का है ना। तो यह रहा पूरा का पूरा पीडीएफ। आपको अगर पसंद आया हो तो इसको शेयर करिएगा और इसको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है। धन्यवाद।